हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम तीन कंपनियों को कवर करने वाले हैं, ठीक है, और उनका जो टेक्निकल पॉइंट है वो नोट करने वाले हैं, ठीक है। और ये तीनों कंपनी दोस्तों बाजार की दिग्गज कंपनी है। तीनों कंपनियों का नाम जो है मार्केट में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है और तीनों कंपनियों की जो फंडामेंटल कंडीशन है वो बहुत स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिलती है, ठीक है। तो देखते हैं इनका टेक्निकल पॉइंट क्या बोलता है। उससे पहले मार्केट को देख लेते हैं। तो आज की डेट में मार्केट बहुत अच्छी तरीके से ट्रेड कर रहा है और मार्केट 17,800 के करीब अभी ट्रेडिंग कर रहा है। प्रीवियस क्लोज था मार्केट का 17,736 का, ये ओपन होता है 17,756 पे, हाई लगाता है 17,838 और लो लगाता है 17,723 का। मतलब एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें दोस्तों मार्केट में देखने को मिल रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि मार्केट दोस्तों यहाँ से कितनी ऊपर जाता है, क्योंकि मार्केट के सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है अभी 18,000। तो ये लेवल को ब्रेकआउट दे पाएगा या नहीं, ये यहाँ पर आने के बाद कौन सा कैसा रिएक्शन रहेगा मार्केट का, ये देखने वाली बात रहेगी। तो आगे जैसा भी सेंटीमेंट आएगा मार्केट के ऊपर हम डेफिनेटली दोस्तों आप लोगों को बताने वाले हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए चलिए सबसे फर्स्ट कंपनी को देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे फर्स्ट कंपनी का जो शेयर का प्राइस है वो है सात सौ चौबीस रुपये तीस पैसे। स्टॉक में करीबन एक सवा परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिल रही है। प्रीवियस क्लोज था सात सौ तैंतीस रुपये पचहत्तर पैसे। स्टॉक ओपन होता है सात सौ सैंतीस रुपये नब्बे पैसे, हाई लगाता है सात सौ उनचास रुपये पच्चीस पैसे और लो लगाता है सात सौ छः रुपये के आसपास। काफ़ी बढ़िया यहाँ पर दोस्तों स्टॉक का मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है। उसके साथ ही दोस्तों मार्केट कैप की अगर मैं बात करता हूँ तो उन्नीस हज़ार उन्नीस हज़ार उनसाठ हज़ार का देखने को हमें मिल रहा है मार्केट कैप, करोड़ है आगे, ठीक है। पी अर्निंग रेशियो भी बहुत बढ़िया है और डिविडेंड यील्ड भी इसका बहुत बढ़िया है। साथ में बावन बिक का ही बावन बिक का लो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके साथ ही ओवरऑल का परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो ये भी बहुत शानदार हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो हम किस कंपनी की बात करें, हम बात करें दोस्तों केपीआईटी टेक्नोलॉजी की, जिसने Q2 के नंबर अभी शो किए, बहुत बढ़िया Q2 के नंबर हमें दिखाए। और उसके साथ ही दोस्तों अब इसका टेक्निकल पॉइंट जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो क्या है टेक्निकल पॉइंट वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों हम एंजल वन के टर्मिनल के ऊपर आ, आ चुके हैं और ये जो प्लेटफॉर्म है एंजल वन का ये बहुत बढ़िया हमें देखने को मिलता है। तो अब देख सकते हैं हमने केपीआईटी टेक्नोलॉजी का चार्ट पैटर्न ओपन किया है। अब केपीआईटी टेक्नोलॉजी की अगर मैं बात करता हूँ तो ये वाला पॉइंट आप देखिएगा साढ़े चार सौ का, ठीक है, और उसके साथ से ही ये वाला लेवल देखिएगा, ठीक है। आपको दोस्तों इतना जो लेवल देखने को मिल रहा है मतलब साढ़े चार सौ से लेके साढ़े पाँच सौ तक का, ये काफ़ी रेंज बड़ी बनी थी। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, मतलब ये पाँच महीने इसी रेंज में स्टॉक क्या करते रहा, ट्रेड करते रहा। फिर धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके ऊपर ब्रेकआउट देते गया। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को रिस्पेक्ट भी दिया, जैसे कि 600 का, साढ़े छः सौ रुपये के लेवल पे भी इसने काफ़ी ज़्यादा समय बिताया। आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना ज़्यादा समय बिताया साढ़े छः सौ के लेवल पे।
फिर एक अच्छी खासी कैंडल बनी, उसने दोस्तों सात सौ रुपये के लेवल को ब्रेकआउट दिया, ठीक है। देखिए दो तीन बार से क्या हो रहा है, ये लेवल को ब्रेकआउट देना था, एक ही दिन में ब्रेकआउट दिया, साढ़े छः सौ पे पहुंच गया। काफ़ी दिन यहाँ पर ट्रेडिंग किया, एक ही कैंडल बना, एक दिन में सात सौ पे पहुंच गया। अब वो यहाँ पर कंसोलिडेट मूवमेंट अपना चालू कर दिया, मतलब वो ऊपर तो पूरे कंफर्टेबल जोन में आ चुका है, लेकिन नीचे उसने दोस्तों अपने इंपॉर्टेंट लेवल छोड़ के आया है। मतलब नीचे की डेट में अगर मैं बात करता हूँ तो सात सौ रुपये का लेवल, ठीक है, साढ़े छः सौ का लेवल और लगभग छः सौ का लेवल, ये तीनों पॉइंट आप लोगों के सामने। तो ये तीनों लोग जो लेवल है दोस्तों वो सपोर्ट लेवल है, किसके, केपीआईटी टेक्नोलॉजी के। ऊपर तो दोस्तों वो कहाँ तक जाएगा किसी को नहीं पता, क्यों? क्योंकि दोस्तों ऊपर है ना उसके कम, वो, वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल जोन में आ चुका है, तो वो कहीं पर भी जा सकता है, ठीक है। अभी जैसे सात सौ पचास होके आया है तो हम थोड़ी देर के लिए यही मान लेते हैं कि सात सौ पचास का एक इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। अभी वो इस रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो ये लेवल के ऊपर आ जाएगा तो और कंफर्टेबल होगा। सात सौ का लेवल अगर नीचे के साइड में ब्रेक करता है तो थोड़ा सा इसको प्रेशर देखने को मिलेगा। तो सपोर्ट लेवल ये नोट कर लीजिए और साढ़े सात सौ का जो लेवल है वो रिजेक्शन के हिसाब से नोट कर लीजिए। और इस हिसाब से क्या करिए, स्टॉक को वॉच करिए, देखिए कि सात सौ पचास का लेवल ब्रेक हो रहा है या नहीं, या साढ़े सात सौ का ब्रेक हो रहा है तो कितना उसके ऊपर प्रेशर आ रहा है। अगर सात सौ पचास का ब्रेक हो रहा है तो वो कितनी तेज़ी दिखा रहा है और उसके साथ ही वो कितना कंफर्टेबल जोन हमें दिखा रहा है, ठीक है। और आगे भी हम आप लोगों को अपडेट करेंगे ही, ठीक है। चलिए सेकंड कंपनी को देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो सेकंड कंपनी है उसका जो शेयर का प्राइस है वो है पच्चीस सौ पैंसठ रुपये। स्टॉक की अगर मैं बात करता हूँ तो पच्चीस सौ चौंसठ रुपये चालीस पैसे का इसका प्रीवियस क्लोज हमें देखने को मिल रहा है। ये ओपन होता है दोस्तों पच्चीस सौ अड़सठ रुपये पर, हाई लगाता है पच्चीस सौ सत्तासी रुपये पर और लो लगाता है पच्चीस सौ पचपन रुपये पर। उसके साथ ही मार्केट कैप की अगर मैं बात करता हूँ तो एक लाख तीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप हमें देखने को मिलता है कंपनी का। पी अर्निंग रेशियो थोड़ा सा महंगा है और डिविडेंड यील्ड भी बहुत बढ़िया है। साथ में बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो देख सकते हैं। ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर मैं इस कंपनी का आपको दिखाता हूं तो आप देख सकते हैं ये कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी है और काफ़ी चर्चा में भी रहती है, ठीक है। तो हम किस कंपनी की बात करें, हम बात करें दोस्तों पिडिलाइट इंडस्ट्री की। पिडिलाइट की तो दोस्तों क्या ही कहना, केमिकल इंडस्ट्री से तो बिलोंग करती है, फेविकॉल बनाती है जिसका फेविकॉल हम और आप दोनों ही जन यूज़ करते ही हैं। चलिए अब इसका टेक्निकल देख लेते हैं। खैर फेविकॉल नहीं बनाती, और भी बहुत सारे प्रोडक्ट बनाती है, लेकिन जो मेन प्रोडक्ट है, ठीक है, वो हम हमारे घर में भी यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। अब इसके टेक्निकल पॉइंट क्या बोलते हैं वो नोट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों पिडिलाइट इंडस्ट्री का हमने चार्ट पैटर्न ओपन किया है और एंजल वन के टर्मिनल पे ही हम और डेली कैंडल इसका भी लगाया है।
अब देखिए पिडिलाइट का क्या हो रहा है। पिडिलाइट दोस्तों अभी छब्बीस सौ रुपये के सपोर्ट लेवल को इसने ब्रेक किया है, जहां पर पहले भी दोस्तों इसने सपोर्ट लिया है और अब इस सपोर्ट लेवल को क्या कर दिया इसने, अभी ब्रेक कर दिया है। अब नेक्स्ट सपोर्ट लेवल हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों ये एरिया, ये एरिया है पच्चीस सौ का, ठीक है। एक सपोर्ट तो ब्रेक कर दिया है, अब वो रिजेक्शन बन चुका है। अब नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है दोस्तों पच्चीस सौ का। तो पच्चीस सौ रुपये के लेवल पे वो कैसा मोमेंटम हमें दिखाएगा ये देखना है। क्या यहाँ से ऐसा करके ऊपर जा पाएगा, ये यहाँ से नीचे आएगा, ये देखेंगे। पता होगा जब देखेंगे ना तो तभी तो हम बता रहे हैं कि पच्चीस सौ का लेवल नोट कर लीजिए, ठीक है, और देखिए कि क्या हो रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर मान लीजिए यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश करता है तो भी हम बताएंगे, नीचे आने की कोशिश करता है तो भी हम बताएंगे, ठीक है। तो पच्चीस सौ का लेवल सपोर्ट के हिसाब से नोट करिए, छब्बीस सौ का रिजेक्शन के हिसाब से नोट करिए। उसके साथ ही दोस्तों ऊपर का एक लेवल है, ऊपर का ये एरिया, ये एरिया मतलब सत्ताईस सौ का, जहाँ पर स्टॉक ने बहुत ज़्यादा समय बिताया है लेकिन वो टिक कभी भी नहीं पाया है। यहाँ से गिरावट लेकिन ब्रेकआउट देके ऊपर फिर भी नहीं टिका, यहाँ पर भी नहीं टिका और यहाँ पर भी नहीं, ठीक है। तो सत्ताईस सौ रुपये का जो लेवल है वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टॉक का। तो ये लेवल अगर ब्रेक होता है तो स्टॉक कंफर्टेबल जोन में आएगा, लेकिन वो कब ब्रेक होता है, यहाँ पर आने के बाद कैसा वो रिएक्शन करता है, ये देखने वाली बात है। तो इसको भी आप नोट कर लीजिए, ठीक है। तो तीन लेवल नोट करा दिए, सत्ताईस सौ का, छब्बीस सौ का। सत्ताईस सौ का सबसे ज़्यादा, छब्बीस सौ का मिडिल रेंज और पच्चीस सौ का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल। इस हिसाब से स्टॉक को वॉच करिए। चलिए नेक्स्ट कंपनी के स्टॉक को देखते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट कंपनी का जो शेयर का प्राइस है वो है बत्तीस सौ आठ रुपये। इसके साथ ही अगर मैं प्रीवियस क्लोज की बात करता हूँ तो प्रीवियस क्लोज है बत्तीस सौ छः रुपये तीस पैसे। स्टॉक ओपन होता है बत्तीस सौ दस रुपये, हाई लगाता है बत्तीस सौ चालीस रुपये और लो लगाता है इकतीस सौ अस्सी रुपये। मार्केट कैप की अगर मैं बात करता हूँ तो अड़तालीस हज़ार छाछठ करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिलता है। पी ई अर्निंग रेशियो भी बहुत बढ़िया है, डिविडेंड यील्ड भी बहुत बढ़िया है। इसके साथ इसका बावन वीक का हाई, बावन वीक का लो देख सकते हैं। ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर मैं आपको दिखाता हूं तो ये कंपनी भी हमें बाजार में काफ़ी पुरानी देखने को मिलती है। तो ज़रूर दोस्तों आप इस कंपनी को भी अपने फोकस में रख सकते हैं। तो हम किस कंपनी की बात करें, हम बात करें दोस्तों पीआई इंडस्ट्री की। काफ़ी बढ़िया ये कंपनी हमें देखने को मिलती है मार्केट में। तो अब इसका टेक्निकल पॉइंट क्या बोलता है ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों पीआई इंडस्ट्री के मैं चार्ट पैटर्न ओपन पे आ चुका हूँ और डेली कैंडल इसका भी लगाया हूँ। अब देखिए पीआई इंडस्ट्री की अगर मैं बात करता हूँ तो जो स्टॉक है वो ये लेवल को सपोर्ट लिया था सबसे पहले तीन हज़ार, यहाँ पर भी लिया था, काफ़ी बढ़िया तरीके से ऊपर गया था, चौंतीस सौ रुपये का रिजेक्शन बनाने के बाद फिर गिरा था, ठीक है। फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया है एक बार, फिर सेकंड बार और फिर ऊपर जा रहा है। तो ऊपर जाते जाते दोस्तों अभी क्या किया है स्टॉक ने, बत्तीस सौ का लेवल भी ब्रेक किया है, इकतीस सौ का भी ब्रेक किया है।
अब दोस्तों नेक्स्ट लेवल है तैंतीस सौ का, फिर नेक्स्ट लेवल आ जाएगा चौंतीस सौ का। लेकिन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट तो ये वाला लेवल था कि यहाँ से एक पुल बैक आना जरूरी है और वो पुल बैक तो आ चुका है, ठीक है। तीन हज़ार रुपये के एक साइकोलॉजी नंबर से क्या हो, पुल बैक तो आ गया है। अब वो पुल बैक दोस्तों स्टॉक को यहाँ तक लेके आएगा या नहीं, ये देखने वाली बात है। तो तीन हज़ार का सपोर्ट लेवल तो नोट कर ही लीजिए और चौंतीस सौ रुपये का लेवल दोस्तों जो है वो एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन है, उसको भी आप नोट कर लीजिए और देखिए कि पीआई इंडस्ट्री का जो स्टॉक है यहाँ तक आ पाता है या नहीं, क्योंकि ये जो तेज़ी थी बहुत बढ़िया थी, तो प्रॉफिट बुकिंग आना कंफर्म था। तो प्रॉफिट बुकिंग भी दोस्तों आई, एक सपोर्ट से एक अच्छी खासी रिवर्सल आई, मतलब दोस्तों एक अच्छा खासा पुल बैक यहाँ से आया है, तो बढ़िया मूवमेंट हमें दोस्तों देखने को मिल रहा है। तो दोनों लेवल को नोट कर लीजिए, ठीक है। तो बढ़िया लेवल आप लोगों को ही देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये मल्टीपल कंपनियों के रिलेटेड मैंने जो लेवल थे वो अपडेट कर दिए, खाली एजुकेशन के पर्पज़ से कि आप इन लेवल्स को लगाकर स्टॉक को वॉच कर सकते हैं, ठीक है। आगे इन कंपनियों से रिलेटेड जैसा भी अपडेट आएगा हम डेफिनेटली आपको अपडेट करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you दोस्तों।